Hello students, welcome you all on BYJU'S Exam Prep platform. So students, आज हम कुछ ऐसी 5 चीजें डिस्कस करेंगे या 5 ट्रिक्स डिस्कस करेंगे जो कि आपको हेल्प करेंगे कि जो अपकमिंग एग्जाम है उसमें आप अपने JRF को इजीली क्वालिफाई कर सके। ओके, एक चीज याद रखना, आज जो भी चीजें डिस्कस होंगी वो रियलिस्टिक होंगी, तो दब के एक बार इस सेशन को शेयर कर दीजिए, अपने दोस्तों सबके साथ शेयर कर दीजिए ताकि सबको इस सेशन का बेनिफिट मिल सके। स्टूडेंट्स, खुशबू मैम एक आप लोगों के लिए एक मेगा वर्कशॉप लेकर आ रहे हैं ऑन 30 मई शार्प एट 8 PM, जिसमें वो डिस्कस करेंगे कि ऐसी कौन से 10 मिस्टेक्स है जो एज अ स्टूडेंट हर बच्चा करता है बट उसे अवॉइड करनी चाहिए ताकि वो अपना नेट के एग्जाम को अच्छे से क्वालिफाई कर सके। इसकी जो रजिस्ट्रेशन है स्टूडेंट्स बिल्कुल फ्री है, जो रजिस्ट्रेशन लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, एक व्हाट्सएप पे हमने आप लोगों के लिए ग्रुप बनाया है जिसका अगेन लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जिस पे रेगुलर यूट्यूब क्लास का अपडेट मिलता है, रेगुलर एग्जाम का अपडेट मिलता है, लाइव डाउट सेशंस वहां पे रहते हैं, क्विजेस, पीडीएफ्स लाइक जो भी आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है वो हम रेगुलरली वहां पे अपडेट करते रहते हैं। स्टूडेंट्स, अगर अभी तक भी आपने बायजूस एग्जाम प्रेप की ऐप को डाउनलोड नहीं किया या जो बच्चा बिल्कुल न्यू है इस प्लेटफॉर्म पे, ठीक है, वो इस QR code को स्कैन करे और बायजूस एग्जाम प्रेप की ऐप को डाउनलोड करे, because regularly मैं वहां पर 4 PM पे क्लास ले रही हूँ जो कि बिल्कुल फ्री है, जिसमें हम डिस्कस कर रहे हैं PYQs। ठीक है, तो ये क्लास आपके अपकमिंग एग्जाम के लिए बहुत रेलेवेंट होने वाली है, तो अभी इस QR code को स्कैन करें और ऐप को डाउनलोड करें। ओके स्टूडेंट्स, अब हम इस सेशन को स्टार्ट करते हैं। Okay, this is first tip from my side to all the students कि आपको अब सिर्फ और सिर्फ रिवीजन करनी है। मेन फोकस आपका रिवीजन और रिकॉल पे होना चाहिए, because हमें पता है कि 8 to 10 days हमारे पास बचे अपने एग्जाम के लिए, तो जितना हो सके जो अपना मैक्सिमम टाइम पे सिर्फ रिवीजन को दो। कोई भी न्यू स्टडी मटेरियल है मार्केट में अवेलेबल है, ठीक है, आपके दोस्त के पास है, किसी के भी पास है, कुछ भी नया नहीं पढ़ना है, अपने नोट्स पे फेथ रखना है, जितना कर लिया सफिशिएंट है। ऐसा ना हो कि आप नए स्टडी मटेरियल की तरफ भागो, पिछला भूल जाओ और एग्जाम में सब कुछ ना होच पोच हो जाए और कुछ भी ना याद रहे। ठीक है, तो इस टाइम पे एक मतलब कि टिप है मेरी साइड से, that is revision is the key at this point. ठीक है, मैं तो इनफैक्ट ये भी बोलूंगी कि अगर कोई बच्चा इस टाइम पे मॉक भी दे रहा है तो वो ना दे जब तक वो बिल्कुल श्योर नहीं अपने रिवीजन को लेके। ठीक है, इस टाइम पे स्टूडेंट सिर्फ रिवीजन ही आपको हेल्प करेगी अपने अपकमिंग एग्जाम के लिए। ओके, Second tip from my side is, अब आपको पता है कि 8 to 10 days रह गए, ठीक है, उसमें भी लास्ट के जो 1 और 2 डेज है आपको सिर्फ और सिर्फ फैक्चुअल इंफॉर्मेशन को रिवाइज करने में देना है, ठीक है। जैसे कि अगर हम बात करें जो हमारा जियोलॉजिकल टाइम स्केल हो गया, ठीक है, इसी तरह की जो भी चीजें हैं जो बिल्कुल फैक्ट्स रिलेटेड है, जिसमें समझने का दूर दूर तक कोई फंडा ही नहीं है, सिर्फ मेमोरी बेस्ड है, तो लास्ट का 1 या 2 दिन आपको सिर्फ और सिर्फ उसी के लिए रखना है, ठीक है। कॉन्सेप्ट वाली चीजें अभी सारी रिवाइज कर लो, लास्ट के 1 या 2 दिनों में सिर्फ ये चीजें आपको रिवाइज करनी है। Okay, this is the third tip, that is, अब आपको क्या करना है स्टूडेंट्स, जो बच्चे, कई बच्चे ऐसे होते हैं कि रात को पढ़ते हैं दिन में सोते हैं, अब आपको अपना स्लीप साइकिल बिल्कुल करेक्ट करना है, ठीक है। कोशिश करो रात को अब सो और दिन में रिवीजन करो, ओके। इससे क्या होगा कि अपने अपकमिंग एग्जाम में आपको नींद नहीं आएगी, क्योंकि कई बार ऐसा होता है एग्जाम के टाइम पे ही हमें नींद आने लगती है और जो हमारा परफॉर्मेंस लेवल है वो डिक्रीज हो जाता है, तो हमें इन चीजों को अवॉइड करना है। Okay, fourth and the most important tip is take care of your health, because अगर इस टाइम पे हमारी हेल्थ खराब हो गई, खांसी जुकाम कुछ भी हो गया, ठीक है, हमने हाई स्ट्रेस ले लिया, कुछ भी हो गया, तो उसका सारा का सारा इम्पैक्ट हमारे एग्जाम पे पड़ेगा, ठीक है। और ऐसा हम बिल्कुल भी नहीं चाहेंगे कि हमारा एग्जाम खराब हो, because इतना टाइम की मेहनत है, वो नहीं चाहेंगे कि हम खराब हो जाए, ठीक है। Because ऐसा शास्त्रों में भी लिखा गया है कि पहला सुख है निरोगी काया, तो इस टाइम पे हमें हेल्थ के ऊपर बहुत ज्यादा ध्यान देना है, बाहर का ऑयली नहीं खाना है, ठंडा पानी वगैरह, इन सब चीजों से बचना है स्टूडेंट्स, ठीक है। एग्जाम तक ये चीजें फॉलो कर लो, उसके बाद जो मन में आए जो करना करना, जो मन में आए खाना। Okay, fifth and the most important thing is it is extremely important that you stay calm. अब हमें बिल्कुल काम, मतलब ऐसा मत करो कि यार नहीं हो रहा नहीं हो रहा, ठीक है, और प्रेशर लेते रहो माइंड पे, यार ये चीज रह गई, ठीक है, कोई भी नया स्टडी मटेरियल देख ले, यार ये मैंने तो पढ़ा नहीं हुआ, मेरा नहीं एग्जाम क्लियर होगा, ठीक है। आपको काम भी रहना, काम के साथ आपको पॉजिटिव भी रहना स्टूडेंट्स, ठीक है, क्योंकि जब तक हमारा एटीट्यूड पॉजिटिव नहीं होगा तो हमें रिजल्ट कैसे पॉजिटिव मिलेगा। हमें अपने एटीट्यूड में पॉजिटिविटी लानी पड़ेगी, यार हो जाएगा, ठीक है। ये 5 चीजें मैं कहूंगी कि मूल मंत्र है लास्ट के 10 डेज में अगर आपने फॉलो कर ली, ठीक है, एंड लास्ट के अगर क्या कहते हैं मैं बोलूँ 6 मंथ्स में, और आपने जो हार्ड वर्क है वो बिल्कुल सिंसियरिटी के साथ किया होगा, अच्छे से मेहनत की होगी, तो आपके इस अपकमिंग एग्जाम को क्लियर होने से कोई भी नहीं रोक सकता। अगर हम फिर से देखें स्टूडेंट्स, फर्स्ट स्टेप थी कि आपको इस टाइम पे मेन फोकस करना है रिवीजन पे, ठीक है। सेकंड is आपको लास्ट के 1 और 2 डेज रखने हैं सिर्फ और सिर्फ फैक्चुअल इंफॉर्मेशन को लर्न करने के लिए।
Third tip is आपको अपना स्लीप साइकिल करेक्ट करना है। फोर्थ टिप is आपको अपनी हेल्थ का बहुत अच्छे से ध्यान रखना है। Fifth and the last important tip is आपको बिल्कुल पॉजिटिव रहना है, काम रहना है। Because students बहुत ज्यादा क्या कहते हैं, ऐसे नहीं बोलते कि यार मुझसे नहीं हो रहा, नेगेटिव हो जाते हैं, ठीक है, सारा दिन टेंशन में रहते हैं, उससे आपकी परफॉर्मेंस इंक्रीज तो नहीं होने वाली है, मतलब डिक्रीज ही होगी। तो ऐसा आप एटीट्यूड में ही चेंज लाए ताकि आपकी जो परफॉर्मेंस है वो बिल्कुल भी डिक्रीज ना हो। Okay students, these are the most 5 important tips from my side to all of you. Okay students, एक ना क्या कहते हैं जनरल एप्टीट्यूड का फाउंडेशन कोर्स लेकर आ रहे हैं सर, जो कि लॉन्च होगा आपको 2 June that is 2023। अगर आपको इसमें क्या कहते हैं बैच में एनरोल करना है और रजिस्ट्रेशन के रिगार्ड कोई भी डाउट है तो आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हो, that is 9650052904। Okay, एक स्टूडेंट्स आपके लिए स्पेसिफिकली एक रिवीजन कोर्स सीरीज चल रही है जिसमें हम क्या करवा रहे हैं, जितने भी इंपॉर्टेंट क्या कहते हैं कॉन्सेप्ट्स है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से उसके रिवीजन करा रहे हैं, यूनिट वाइज PYQs करा रहे हैं, डाउट सेशंस उसमें रहेंगे, क्विजेस, स्टडी नोट्स वो हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। ओके, एक स्टूडेंट्स लिमिटेड टाइम के लिए ऑफर चल रही है, अगर आप बायजूस एग्जाम प्रेप ऐप के पेड यूजर बनते हैं, ठीक है, उस पर पे करते हैं और पेड यूजर बन जाते हैं और अपकमिंग एग्जाम जो कि दिसंबर का होगा उसको क्लियर कर लेते हैं विद JRF, not net. अगर आप JRF उसमें क्वालिफाई कर लेते हैं तो जितना भी आज आप हमें पैसे देंगे वो सारी की सारी पैसा आपको वापसी मिलेगा, ठीक है। बट जो ये ऑफर है स्टूडेंट्स ये लिमिटेड टाइम के लिए है, तो जल्दी से जाए इस ऑफर को I would say कि ग्रैब करें अगर आप दिसंबर को टारगेट कर रहे हैं, ठीक है। अगर अभी तक आपने हमें टेलीग्राम चैनल पे नहीं ज्वाइन किया है तो प्लीज ज्वाइन करें, that is Byju's exam prep CSIR NET life science. Okay, अब बच्चों के मन में ये आता है कि मैम ऐप पे भी फ्री क्लासेस चल रहे हैं, यूट्यूब पे भी फ्री क्लासेस चल रहे हैं, तो हमें क्या जरूरत है। तो स्टूडेंट्स कुछ ऐसे बेनिफिट्स है जब आपको तभी अवेल होंगे जब आप पेड यूजर बनेंगे। That is हम आपको 2023 की प्रिपरेशन करने के लिए स्ट्रक्चर्ड प्लान देंगे अगर आप पेड यूजर बनते हैं, ठीक है। सेकंड थिंग, प्रिंटेड बुक्स हम आपको प्रोवाइड करवाएंगे, स्टडी नोट्स हम आपको प्रोवाइड करवाएंगे, एंटायर सिलेबस हम कवर करवाएंगे, लाइक वो हमारी टेंशन है, आपको स्टडी नोट सब कुछ ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ेगी स्टैंडर्ड बुक्स में से। ओके, स्टिल अगर आपके मन में कोई भी डाउट है, कोई क्वेरी है तो आप हमें कॉल कर सकते हैं, that is on 9650052904, और आप हमें मेल कर सकते हैं support@byjusexamprep.com। Okay students, हम इस सेशन को रैप अप करते हैं। Then bye bye and wish you all the very best for upcoming exam. जितनी हो सके, जितनी शिद्दत से हो सके, मतलब जम के मेहनत कर लीजिए, सिर्फ 8 से 10 दिन रह गए हैं, फुली डेडिकेशन के साथ दे दीजिए, क्या पता आपका ये एग्जाम बहुत अच्छे रैंक के साथ क्वालिफाई हो जाए। Okay students, then bye bye.